हेलो यो स्वागत आप सभी का मेरी यूट्यूब चैनल स्कूल टूशन गुरुजी में आज हम बात करें कारपत्रक 73 की जो की 20 जनवरी के लिए जारी किया गया कक्षा 9 का विग्याम लिश्य कारपत्रक है बच्च अपने नाम लिखें और अपने कक्षा द्यापक नाम लिख और आज हम इससे पड़ेंगे विबिन परकार के लोगों की बारे में तो चली बच्चों देखते हैं जानते समझते हैं कि अरफ के क्या कास वाराज के आफ्यक्त को क्या बताना चाहता है तो बच्चों बात करें गुष्म की तो आपकी इस कार्यपत्रक में उधारना दिया और वह बिमार होने पर कुछ दिनों की चुटी लेते हैं तो यह एक सामाने सी चीज है कि कुछ बिमारी जल्दी ठीक हो जाती है कुछ बिमारी को लेट होती है अब हमें समझना है कौन सी विमारी कैसी है बच्छो तो चले देखते हैं इसके बारे में तो अगर हम बात करें मदुमे थाइरोइड कैंसर टीबी जैसे रोग जो है जुखाम हो गया बुखार हो गया सरदर्द हो गया आना हो गया या फिर जो इस तरह की रोग इससे मिलते जुलते रोग है वो जल्दी ठीक हो जाते हैं जो कम अवदी में ठीक हो जाते हैं उन्हें हम कहते हैं तिर्व रोग यह रोग हमारे स्रीर को स्थाई नुकसान नहीं प संक्रमक अब संक्रमक रोग कौन से होते हैं वह रोग जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक फैलते हैं संक्रमक रोग कहलते हैं यह कुछ शुक्षिम जीवे जैसे रुगाणों दुवारा होते हैं यह रोग लोग में संक्रमित हवा व्यक्ति के साथ स्वास्त व्यक्ति के रहने से और अन्य मादम से संचालित होते हैं एक चीज जगह से दूसरी जगह फैल जाता है इसे इने हम क्या कहते हैं संचरित रोग भी कहते हैं अब अगर बात करें इन रोगों के कारकों की तो इन रोगों के कारकों को बच्चों हमने कुछ आधार पर विभिन वर्गों बा वहासों का कारक है जो कि सुक्षिम जीव है फिर विशाणु जनीत रोग जैसे कि कोविड-19 हो गया डेंगु हो गया अपका और रेट्स हो गया और इसी तरह की एक बिमारी है सास विशाणु जो तिरुशासन सिंड्रोम यह सास लेने में जो दिक्कत होती है उसकी बिमारी कर कि अब आतीक कवज जनीत रोग कुछ परकार के कवशास है तच्छा संतिर्धी संक्रमन्ड या रोग हो सकते हैं उसे हम कवजनीत रोग कहते हैं फिर प्रोटोजवा जनीत रोग अब यह कॉमन रोग है कि आपके मलेरिया होगा कालाजर होगा यह आप लोगों काफी नाम अच्छा अब बात करते हैं आपके एसंकरमक रोगों के बारे में तो एसंकरमक रोग कौन से होते हैं यह वह रोग होते हैं जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक नहीं फैल थे यानि किसी कोई बिमारी है तो दूसरा उससे संकरमित नहीं हो सकता चाहे वो कितना भी उसके पास मेरे जैसे कि उच्रक्षा, मदूमे, कैंसर, मोतियाविन, आदी इन्हें हम ऐसंचलित रोग भी कहते हैं क्योंकि ये एक दूसरे के अंदर नहीं जाते हैं जल्दी अन्यता ऐसे रोग जल्दी नहीं होते हैं बचो अब आगे क्या कहरा है बचो ये आगे कहरा है कि जब हम किसी रोग ग्रस्त से ग्रस्त होते हैं हमारे स्रीज में रोग की प्रक्ष्टिकिया उसके लक्षणों के रूप में कि तो हमें प्रत्रीँ क्यासे मिलती है उसके लक्षणों के रूप में मिलती है जैसी कि उधारन के लिए हम कह सकते हैं है सरदर dよね खराब तरीके से कारे करने लगते हैं और वो रोग के चिन्न के रूप में प्रकट करना शुरू करते हैं ठीक है तो बच्चो यह तो बात वह आपके कारे पत्र की अब जिरा प्रशन उत्र देख लेते हैं सबसे पहला प्रशन आपका त्रिव एम जीन रोग दोनों के कुछ उधारन की है चली उपर चलते हैं तो वह रोग जो जीवन परियांत चलते हैं वो कहलाते हैं हमारे कौनसे दिरकाली की या जीन रोग और इनके उधारने बच्चो यह अब त्रिव रोग कौनसे होते हैं जो कुछ समय के लिए होते हैं और सल्दी ठीक हो जाते हैं वो कहलाते हैं त्रिव रोग आपके उधारनेस के खासी जुखाम, बुखा, सरदर, आकान आती है ठीक है बच्चो यह आपका अंसर बन है चली अगला प्रशन देखते हैं प्रशन नमर दो है संक्रमक रोग क्या होते हैं यह कैसे फैलते हैं कुछ संक्रमक रोग उनके कारक सुक्ष्म जीवों के नाम देखिए तो बच्चो संक्रमक रोग वह रोग होते हैं जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक संक्रमित हवा पानी व्यक्ति है स्वास्त के वाद्यम से होते हैं और यह उनके संक्रमक के कारण है बच्चो यह आपका आंसर दो है पूरक पुला चलिए अगला प्रश्ण देखते हैं प्रश्ण नमर तीन है एसंकरमक लोग क्या होते हैं उधारण सहीत समझाईए तो यह है आपका आंसर तीन पूरा पूरा एसंकरमक रोगों के बारे में चो ठीक है चलिए अगला देखते हैं प्रश्ण नमर चाहर है क्या कोविड-19 एक तिरुर रोग है इसपस्ट कीजिए तो अगर ध्यान से देखा जाए तो कोविड-19 एक तिरुर रोग ही है अगर इससे हम बच सके तो क्योंकि कुछ बचाव बेसिक बचाव से हम इससे बच सकते हैं बचो और यह कुछ समय में होत लेकिन जरूरत है बचाव की और बचाव जो करता है वह ठीक हो जाता है तो इसलिए हम इसे त्रिव रोग की कैटेगरी में डाल सकते हैं ठीक है बचो तो बचो यह हो गया आपका कारेपत्र कंप्लीट और वीडियो भी आशा करता आपको वीडियो अच्छी लेगी हो ठैं